नमस्कार, मैं हूं Rishiraj Pathak. आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं ऋषिराज uvāca। मैं आज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं मेरे पूज्य पिता श्री नारायण पाठक जी की रचना नारायण-रचनावली के तीसरे खंड श्रीकृष्ण-ब्रज-होली-लीला एवं सुदामा चरित से एक भजन। इस भजन का शीर्षक है अजहू नहीं आये। यह भजन भगवान श्री कृष्ण के गोकुल छोड़कर मथुरा प्रस्थान करने के विषय में गोपिकाओं का जो विरह भाव है उसको सूचित करता है। प्रस्तुत है अजहू नहीं आये। श्याम जी अजहू नहीं आये, श्याम जी अजहू नहीं आये, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी अजहू नहीं आये, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी आज तक नहीं आए हैं, अब तक नहीं आए हैं, और यह ब्रज जो है अब देखत भाता नहीं है। जब हम ब्रज को देखते हैं तो अब ये वैसा सुंदर, वैसा सुहावना नहीं लगता जैसा भगवान श्री कृष्ण की उपस्थिति से लगता था। कुंज सब बैरिन भई बिन श्याम, कुंज सब बैरिन भई बिन श्याम, लगे सुनो बंशी बट ठाम, लगे सुनो बंशी बट ठाम, विटप अरु लताये कुम्हलाए, विटप अरु लताये कुम्हलाए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी अजहू नहीं आये, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। ये जो कुंज थी ये सब बैरिन लगती हैं अब। अब कृष्ण के बिना ये वैरी की तरह, शत्रु की तरह लगती हैं। और वंशीवट का जो क्षेत्र है, जो वंशीवट का स्थान है, वो श्री कृष्ण के बिना अब शून्य सा लगता है, सूना सा लगता है। और ये पेड़ पौधे लता ये सब कृष्ण की उपस्थिति के बिना सब कुम्हला गए हैं। स्वाद जमुना जल में नहीं आय, स्वाद जमुना जल में नहीं आए, रमावे बछड़ा संग में गाय, रमावे बछड़ा संग में गाय, नहीं कोई पंछी चहचहाए, नहीं कोई पंछी चहचाए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी अजहू नहीं आए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। अब जमुना जल में स्वाद नहीं आता और बछड़ा गायों के संग रंभा रहे हैं। वे मानो कृष्ण को पुकार रहे हैं, कृष्ण की अनुपस्थिति की व्याकुलता को अपनी वाणी के माध्यम से प्रदर्शित कर रहे हैं। और अब कोई पक्षी चहकता नहीं है, अब कोई पक्षी बोलता नहीं है, अव्यक्त ध्वनि में कूजता नहीं है। तो ये सब श्री कृष्ण की विरह का ही प्रभाव है। विकल भय गोपी ग्वाल और बाल, विकल भय गोपी ग्वाल और बाल, पुकारे आओ अब ब्रजपाल, पुकारे आओ अब ब्रजपाल। यशोदा चैन नहीं पाए, यशोदा चैन नहीं पाए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी अजहू नहीं आए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। ये गोपिका, ये ग्वाले, ये सब विकल हो गए हैं विरह से, व्याकुल हो गए हैं और अब ब्रज के पालक श्री कृष्ण को पुकार रहे हैं। यशोदा जी भी चैन नहीं पा रही हैं, यशोदा जी भी अत्यंत व्याकुल हैं, उदास हैं श्री कृष्ण की अनुपस्थिति से। इस भजन का अंतिम चरण है, मधुपुरी उद्धव तुम जाओ, मधुपुरी उद्धव तुम जाओ, नारायण कान्हा को लाओ, नारायण कान्हा को लाओ। राधिका विरहन बिल खाए, राधिका विरहन बिल खाए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। श्याम जी अजहू नहीं आए, ये ब्रज अब देखत नहीं भाए। वर्णन है कि उद्धव जी गोपिकाओं को ज्ञान देने आते हैं, उन्हें आध्यात्मिक उपदेश करने आते हैं। तो उद्धव जी से गोपिकाएं कहती हैं कि हे उद्धव, हम विरह में बड़ी व्याकुल हैं, तुम मधुपुरी अर्थात मथुरा चले जाओ और उस कृष्ण को ले आओ। क्यों? क्योंकि राधिका भी जो उसको अत्यंत ही प्रिय है, वह राधिका भी अब विरह में अत्यंत बिलख रही है। हे उद्धव, तुम जाओ, हमारी सहायता करो, कृष्ण को ले आओ। इस प्रकार यह भजन भगवान श्री कृष्ण की विरह व्यथा से युक्त है। उनकी विरह व्यथा में जो व्याकुल गोपिकाएं हैं, उनकी विरह व्यथा को, उनकी विरह गाथा को वर्णित करता है और उसके उपाय के रूप में श्री उद्धव जी से की गई कृष्ण को लाने की प्रार्थना भी वर्णित है। आशा है आपको यह भजन रुचिकर, प्रीतिकर एवं सुखकर लगा होगा। अगली श्रृंखला में पुनः अगले भजन के साथ प्रस्तुत होता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।